Hello my divine family, how are you all. I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, ब्लेस्ड होंगे। मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का। मेरी रीडिंग को सुनने के लिए बहुत बहुत थैंक यू। मुझे इतना अप्रिशिएट करने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत thank you so so much. तो मैं आज आपके लिए बहुत अच्छा मैसेज लाई हूँ ईश्वर का। देखते हैं ईश्वर आपसे क्या कहना चाहते हैं, कौन सा मैसेज है जो आपको देना चाहते हैं, जो जानना बहुत ज़रूरी है आपके लिए कि आपके पीठ पीछे लोग आपसे बातें करते हैं या फिर क्या आपके बारे में सोचते हैं, या कोई ऐसी चीज़ जो आपको अभी तक पता नहीं है किसी के बारे में और वो जानना बहुत ज़रूरी है। तो एक डाउनलोड आया है मुझे कि दिवाली पर कोई ब्लैक मैजिक हुआ है, बहुत हैवी मैजिक हुआ है, किसी की जान लेने वाला कोई ऐसा मैजिक हुआ है और ये मैजिक किसी फैमिली मेम्बर ने अपने किसी फैमिली मेम्बर पर ही किया है। ठीक है, तो हालाँकि ये बैकफायर हो गया है, बट थोड़ा बहुत जो है किसी के साथ, जो भी मेरे व्यूअर्स हैं उनमें से किसी के साथ थोड़ा बहुत जो है हुआ होगा। ठीक है, तो किसी न किसी के साथ थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ असर हुआ होगा, किसी के घर में हुआ होगा। जिसने ये किया है वो आप ही का फैमिली मेम्बर है और काइंड ऑफ कोई ताऊ चाचा या कोई ना कोई, कोई मतलब फैमिली मेम्बर कोई हो सकता है जिसने दिवाली पर कोई हैवी स्पेल किया है आपके ऊपर, जो कि बैकफायर हो गया है। बड़ी खुशी की बात है, बट फिर भी थोड़ा सा कॉन्शियस रहिए अपने ही लोगों से, क्योंकि ये लोग जो हैं बहुत ही गिरे हुए होते हैं, जो एक दूसरे के लिए कुछ ना कुछ ऐसा करते हैं। ये जिसके ऊपर किया गया था उसके ऊपर इसका प्रभाव नहीं पड़ा, इसका प्रभाव किसी और के ऊपर पड़ा है, लेकिन थोड़ा पड़ा है, बट बैकफायर हो गया है। ठीक है, चलिए, जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए सो दैट कि उनको जल्दी जल्दी नोटिफिकेशंस मिल जाएं मेरी रीडिंग के जब जब मैं पोस्ट करती हूँ। किसी ने मुझसे मैसेज पे पूछा है कि मैम मुझे आपकी रीडिंग्स जो हैं टाइमली नहीं मिलती, तो मैं उनको ये बताना चाहूँगी कि अगर आपको मेरी रीडिंग्स टाइमली नहीं मिलती तो आपने मेरे चैनल को या तो सब्सक्राइब नहीं किया होगा या फिर बेल आइकन पर प्रेस नहीं किया होगा। तो सब्सक्रिप्शन के साथ में एक बेल आइकन का भी बटन होता है, उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आपको जल्दी से जल्दी पता चल सके कि मैं कब कब रीडिंग अपनी पोस्ट करती हूँ। ठीक है, चलिए तो रीडिंग स्टार्ट करते हैं। रीडिंग स्टार्ट करते ही आपके लिए एक मैसेज आ गया है जो कि है six of wands and the lovers. तो भाई आपके जीवन में कोई गुड न्यूज़ आ रही है, बहुत अच्छी वाली, कोई प्यार आ रहा है। ओके, सिक्स ऑफ पेंटाकल्स, देखो कोई ना कोई वाइस पर्सन आपके लाइफ में ज़बरदस्त एंट्री कर सकता है, कोई भी हो सकता है ये। ओके, दो कार्ड हैं जो कि आना चाह रहे हैं यहाँ पर। देखो, ओके ओके ओके, यहाँ पर देखो बहुत से कार्ड्स आना चाह रहे हैं। वैसे तो पेज ऑफ स्वॉर्ड आया है, द चैरियट आया है। आपके ऊपर ना कुछ लोग नज़र रख रहे हैं, ठीक है। उसके बाद दो कार्ड, दो कार्ड और आए हैं, पेज ऑफ पेंटाकल्स और एस ऑफ स्वॉर्ड्स। तो आपके लिए जो है कुछ ऐसा आ रहा है जिसमें आपके जीवन में ना कुछ ना कुछ अच्छी चीज़ें जब भी शुरू होती हैं, कुछ लोग आपके ऊपर नज़र रखते हैं लगातार, और जब भी कोई चीज़ होने वाली होती है तो हाँ ऐसा कोई स्पेल कर देते हैं जिसकी वजह से आपको जो है कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होना शुरू हो जाती है, ठीक है। चलिए ओके, तो देखिए यहाँ पर पेज ऑफ पेंटाकल्स भी आया है और एस ऑफ स्वॉर्ड भी आया है, ठीक है। आम, किसी से मिलना जुलना हो सकता है आपका, कोई भी पर्सन हो सकता है, कोई आपके लाइफ में ना कुछ नया शुरू हो रहा है जिस पर बड़े लोगों की नज़र है, यहाँ पे कोई नज़र रख रहा है और ये जो भी नज़र रखने वाला इंसान है ये बिल्कुल भी इंटेंशंस इसके अच्छे नहीं है। मतलब कोई भी पर्सन ऐसा है जिसके ओके, तो देखिए आपके जीवन में ओवरऑल कुछ ना कुछ अच्छा शुरू हो रहा है जिस पर फाइव ऑफ स्वॉर्ड आया है। कोई यहाँ पर ना आपके जीवन की चीज़ों को छीन लेना चाहता है, आपकी उपलब्धियों को छीन लेना चाहता है, आपकी उपाधि को छीन लेना चाहता है, आपके जैसा बन जाना चाहता है, आपको रिप्लेस कर देना चाहता है। कोई आपसे बातचीत करने का भी शायद सोच रहा है, प्लान कर रहा है। यहाँ ना मुझे ऐसा कुछ लग रहा है कि कोई ऐसा पर्सन है जो कि कभी-कभी होता है ना कि कोई इंसान ज़रूरत से ज़्यादा काबिल होता है, सुंदर भी बहुत होता है और हर काम में उस्ताद होता है, उसकी लाइफ में कुछ अच्छी चीज़ें, मतलब काइंड ऑफ उसकी डेस्टिनी बहुत अच्छी होती है। तो यहाँ पर ना आपकी डेस्टिनी बहुत अच्छी है जो भी मेरे व्यूअर्स हैं, और उसकी लाइफ में ना कुछ लोग, एक नहीं है, बहुत लोग हैं, बट लगातार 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 ना बीच बीच में बीच बीच में जैसे आपके दुश्मन बने हुए हैं, आपसे छीन लेना चाहते हैं। लोगों को आपकी लाइफ जीनी है, आपके जैसे रहना है लोगों को, आपके जैसे लाइफ जीनी है, खुश रहना है, बहुत कुछ करना है लोगों को, आपके जैसा करना है, आपके जैसे बनना है। कोई आपसे ना अपनी तुलना कर रहा है, ठीक है, कोई आपसे अपनी तुलना कर रहा है। एस ऑफ कप्स बार बार झांक रहा है, सेवन ऑफ पेंटिकल्स भी बार बार झांक रहा है। यहाँ पर कोई जो है आपको, ओके, क्वीन ऑफ स्वॉर्ड भी झांक रही है यहाँ। यहाँ पर देखो मुझे जो नज़र आ रहा है, दो मेल एक फीमेल नज़र आ रही है। और यहाँ पर कोई मुझे ऐसा भी, यहाँ पर ना, यहाँ पर, यहाँ पर आपके दुश्मन ना एक नहीं है, एक काइंड ऑफ एक फैमिली से नहीं है, एक से ज़्यादा हैं, ठीक है। और यहाँ पर कोई मुझे पास्ट लवर या फिर पास्ट का कोई रिलेशनशिप या फिर कोई भी पर्सन मुझे नज़र आ रहा है जो अपनी लाइफ में आगे बढ़ चुका है। आप अपनी लाइफ में आगे नहीं बढ़े हैं, बट क्योंकि आप एक सेफ और बहुत ही अच्छे प्लेस पर हैं, तो उसे आपको अब इस पोजीशन पर देखकर बड़ी तकलीफ हो रही है कि आप इतनी अच्छी पोजीशन पर क्यों हैं। तो कोई यहाँ आपके ऊपर लगातार नज़र भी रख रहा है और कोई है जो आपके जीवन में किसी न किसी तरह से, देखो कोई स्टक है किसी चीज़ में और वो ओवर थिंकिंग कर रहा है, बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहा है इस बात की। प्यार का तोहफा देना चाहता है कोई आपको, ठीक है। कार्ड नहीं लेंगे क्योंकि झांक रहे हैं कार्ड। टू ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी आई है। किसी को आपके साथ रिश्ते मेंटेन करने हैं, ख़राब नहीं करने हैं, ठीक है। बेसिकली यहाँ पर ना जो सबसे ज़्यादा problem, okay, page of cups की एनर्जी आई है। किसी को ना सिर्फ एक मौका चाहिए, कोई मौका ढूंढ रहा है आपसे बातचीत करने का। और सबसे बड़ी चीज़ है कि किसी की बहुत पैनी नज़र भी है कि आप किसी नए रिश्ते में ना चले जाएं या किसी इंसान के साथ कोई अच्छा रिलेशनशिप स्टार्ट ना करें, या फिर आपको कोई प्यार मोहब्बत वाली कोई चीज़ आपके जीवन में ना आए, प्यार आपको ना मिले किसी से, दर बदर ठोकरें खाओ। कुछ लोग ये चाहते हैं आपसे। यहाँ पर एक कार्ड आया है थ्री ऑफ वॉन्ड्स का।
और एक और कार्ड आया है नाइन ऑफ कप्स। और ना काफ़ी टाइम से एक कार्ड झांक रहा है, जो जो झांक रहा है कार्ड वो ये है। और चलो इस कार्ड को ले लेते हैं क्योंकि बहुत बार आना चाह रहा है। का नाइट ऑफ कप्स और द डेथ कार्ड। कोई पास्ट से आपके जीवन में ज़बरदस्ती घुसना चाहता है, उसकी ना घंटी अब बजी है, उसको अब समझ में आया कि आप कितने यूनिक थे और उसने आपको छोड़कर या आपके साथ धोखा करके बड़ी गलती की है। ज़बरदस्ती आना चाहता है आपकी लाइफ में, ओके। और यहाँ पर एक चीज़ जो कह रही है कि भाग्य बदल कर रहेगा, ये नहीं रुकेगा किसी के भी लिए, चाहे जो मर्जी आए। यानी कि इस बार जो है ना आपके जीवन में कोई ना कोई बहुत ज़बरदस्त मोड़ आने वाला है किसी की लाइफ में। यहाँ पे एट ऑफ कप्स की एनर्जी आई है। ओके, द एम्प्रेस। तो ऐसा मुझे फील हो रहा है जैसे यहाँ पर कोई फीमेल है जिसके बहुत से दीवाने हैं और यहाँ पर या तो आप किसी रिश्ते में आते आते रह गए थे, रिश्ता टूट गया था, ओके, यहाँ पे स्पेल भी हुआ था पास्ट में, फैमिली में हुआ था, किसी फैमिली मेंबर ने किया था। अगर आपकी शादी टूटी है या आपका रिश्ता ख़राब हुआ है या आपके जीवन में प्यार आते आते रह गया, तो यहाँ कोई फैमिली मेंबर है जिसने आपके रिश्ते को तोड़ा, जिसने आपकी शादी को ख़राब किया, आपको नए रिश्ते में नहीं आने दिया और आपको यूं ही अकेला रहने के लिए छोड़ दिया। यानी कि वो चाहती है कि आप देखो, झांक ही रही है वो तो। क्वीन ऑफ स्वॉर्ड, यहाँ आपके दुश्मन ना कोई एक औरत भी है जिसको आपके सुख से बड़ी प्रॉब्लम है। वो नहीं चाहते कि आप अपने जीवन में किसी भी तरह का सुख हासिल करें या फिर आपको कोई प्यार करने वाला, सच्चा प्यार करने वाला कोई सच्चा इंसान मिले, ठीक है। आ, तो ओवरऑल जो है रीडिंग स्टार्ट करते हैं। रीडिंग स्टार्ट यहाँ से होती है कि आपके लाइफ में कोई सेलिब्रेशन आ रहा है, आपके लाइफ में प्यार आ रहा है, आपको आपके हक का प्यार, आपके हिस्से का प्यार मिलकर रहेगा। इसे आपको मिलने से कोई भी छीन नहीं सकता। आपके हिस्से का प्यार आपको मिल रहा है। आपके जीवन में कोई बहुत अच्छा इंसान आ रहा है जिसके साथ आपकी इक्वल गिव एंड टेकिंग होगी। और ये माता जी फिर से यहाँ पे झांकने के लिए आ गई हैं। भाई ये बहुत बड़ी ज़बरदस्त दुश्मन है आपकी। इस औरत को आपसे बहुत ज़्यादा हैविली हैविली जलन है। ये कोई मेल फीमेल कोई भी हो सकते हैं, बट यहाँ पर किसी को बड़ी जलन है कि कहीं आपको कोई अच्छा इंसान ना मिल जाए, ठीक है।
ओके, देखो I don't know कि ये क्या है, बट इस डेक में ये दो कार्ड आए हैं सेलिब्रेशन के। एक कार्ड और भी है यहाँ, कोई बात नहीं, ले लेते हैं। एक ही डेक में दो कार्ड, ऐसा भी होता है क्या? देखो ये बहुत ही न्यू डेक है मेरा, ठीक है। इसका बॉक्स भी अभी ऐसा ओपन ठीक से मैंने किया है। इस बॉक्स में दो कार्ड निकले हैं, डबल कंफर्मेशन है ये आपका। आपके जीवन में सच्चा प्यार आ रहा है, इसको आने से कोई रोक नहीं सकता। ये ईश्वर की मर्जी है, ये होकर रहेगा, ये होकर रहेगा, ठीक है। तो ये जो भी पर्सन होगा ये बहुत ही वाइस होगा, बहुत इंटेलिजेंट होगा, बहुत ही आ, देखो इसके पास पैसों की भी कमी नहीं होगी। अगर थोड़ी बहुत कमी है अभी है तो ये ठीक होने वाली है जल्दी, मतलब बहुत बड़ी बात नहीं है। ओवरऑल ये काबिल होगा ये इंसान। और हो सकता है कि फाइनेंस थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, बट ये ठीक हो जाएगा। ये किसी नेगेटिविटी का प्रभाव हो सकता है और कुछ भी नहीं है, बट ओवरऑल ये काबिल होगा और इसके खुद का आ, कुछ भी बिजनेस हो सकता है, जॉब हो सकती है, कोई बहुत अच्छी जॉब हो सकती है सीनियर लेवल पर। नहीं तो ये जो भी पर्सन है ये मतलब काइंड ऑफ एक ऐसा पर्सन होगा जो बहुत ही जस्टिस लवर होगा, यानी कि न्यायप्रिय होगा। इसको सब पता है कौन कितने पानी में है, कौन अच्छा है कौन बुरा है। बहुत पारखी नज़र होगी इसकी, बहुत इंट्यूटिव होगा ये जो भी इंसान होगा। चैरिटी कर सकता है ये, चैरिटी करना पसंद होगा इसे, लोगों को पहचानना बहुत अच्छे से जानता होगा। आ, आ, इसकी रेपुटेशन भी बहुत अच्छी हो सकती है सोसाइटी में, और भी बहुत सी चीज़ें हो सकती हैं इसकी लाइफ में, ठीक है। तो आपकी लाइफ में ओवरऑल एक ऐसा बहुत ही समृद्ध इंसान आ रहा है, मतलब ये ओवरऑल अपनी लाइफ में सब कुछ कर चुका है, बहुत कुछ जो इसे अचीव करना चाहिए, अपनी लाइफ के सभी चीज़ों को ये अचीव कर चुका है। आपके ऊपर लगातार स्पेल भी हो रहे हैं और यहाँ पास्ट में, पास्ट से होते आए हैं बहुत लंबे समय से। और देखो ये कोई फैमिली मेम्बर है जो लगातार आपके ऊपर स्पेल कर रहे हैं, यानी कि आपकी ज्वाइंट फैमिली हो सकती है या ज्वाइंट फैमिली का कोई मेंबर हो सकता है जिसने लगातार आपकी शादी को ख़राब करने की या रिश्ते को ख़राब करने की कोशिश की है कि आपकी ज़िंदगी में कभी कोई रिश्ता ना जुड़े, कोई प्यार हासिल ना हो आपको, या किसी अच्छे इंसान से आप शादी ना करो। लोग चाहते हैं यहाँ पर कि आपकी शादी किसी गलत इंसान से हो और आप बर्बाद हो जाओ।
यहाँ आपकी बर्बादी के कोई सपने देख रहा है और ये आपकी कोई फैमिली है, कोई जॉइंट फैमिली है, उसका कोई मेंबर है जो कि बहुत लंबे समय से आपके ऊपर जादू टोने जादू टोने कर रहे हैं। बहुत लंबे समय से चल रहा है। ठीक है, मैं दिखा भी सकती हूँ आपको। आपकी लाइफ में बहुत बार चीज़ें होते होते ख़राब हुई हैं, बहुत बार होते होते ख़राब हुई हैं और आप ऐसी सिचुएशन में गए हो बहुत बार, ठीक है? बहुत बार आप ऐसी सिचुएशन में रहे हो, बहुत बार आपका पैसा ख़राब हुआ है, मिलते मिलते रह गया होगा, बहुत सी चीज़ें आपको जो आपके हक की थी वो नहीं मिली। इसको बार बार भेजा गया आपके जीवन में। और ये कोई आपकी फैमिली का ही पर्सन है जिसने ये सब किया है, लगातार किया है, ठीक है? आपको बार बार जो है ना स्टक पोजीशन में डाला है, चीज़ों को रोका है, पैसे को रोका है। यहाँ तो ना मुझे कोई साइकोपैथ लग रहा है जिसका ये औकात नहीं है खुद कुछ करने की और बनने की, और वो दूसरों को लगा हुआ है तबाह करने में, खुदा बनने की कोशिश कर रहा है, दूसरों को तबाह करने में इतना टैलेंट यूज़ कर रहा है, वो खुद को बिल्ड करने में अपना टैलेंट क्यों नहीं यूज़ कर सकता? यही टोने टोटके वो खुद को बिल्ड करने में भी तो यूज़ कर सकता है ना। अगर वो विधाता समझ रहा है खुद को तो यही टोने टोटके करके वो खुद को बिल्ड भी तो कर सकता था। अच्छा, तो आपकी जगह लेना चाहता है कोई, ठीक है? दोनों हाथों में लड्डू चाहिए, बहुत ही कोई एज्ड पर्सन है ये। ये जो भी बंदा है ना एज्ड पर्सन है, और इसके साथ कोई औरत भी मिली हुई है। बहुत जल्दी जल्दी ना आपका कुछ छीन लेना चाहते हैं आपसे। खैर तो आपकी लाइफ में मैंने कहा कि कोई प्यार आ रहा है जिसको ये, जिसके ऊपर नज़र रखी हुई है कि आप अपनी लाइफ में कहीं आगे बढ़ तो नहीं रहे हैं। इन लोगों के साथ हो सकता है आपके ना रिश्ते भी ख़राब हुए होंगे, या थोड़े बहुत रिश्ते में खटास आई होगी, या फिर आप सोच रहे होंगे थोड़ी दूरी आ जाए, आ नहीं पा रही होगी। क्योंकि जब भी लोग जो बहुत ज़्यादा उल्टी सीधी हरकतें करते हैं या कुछ भी नेगेटिव स्पेल करते हैं ना, वो लोग बहुत मीठे होते हैं ज़ुबान से, और ज़बरदस्ती आपको कॉल करेंगे, आपके घर की इन्फॉर्मेशन लेंगे, ज़बरदस्ती आपके पास मिलने आएँगे, आपके घर में घुसेंगे, फिर पूछेंगे और क्या चल रहा है, और क्या कर रहे हो, और क्या कर रहे हो, बच्चे क्या कर रहे हैं, कहाँ तक पहुँचे, क्या कर रहे हैं, फिर फ़ोन करेंगे, ज़बरदस्ती मतलब घुसते रहते हैं, घुसते रहते हैं, ज़बरदस्ती घुसते हैं ऐसे लोग। तो ये वो लोग होंगे। इनसे अगर आपके बीच में दूरी आई तो बहुत अच्छी बात है, ये ईश्वर की मर्ज़ी थी और बहुत अच्छा हुआ है कि दूरी आ गई है, क्योंकि कनेक्शन कट गया है, बीच में से ब्रिज टूट गया है, ठीक है। बर्बाद करने के सपने आपको देख रहे थे लेकिन खुद गिर गए हैं एक बहुत गंदे नाले में। ओके, यहाँ पर आपके ऊपर कोई नज़र रख रहा है, ये कोई यंग लड़का है जो आपके ऊपर नज़र रख रहा है। एज आपसे थोड़ी कम हो सकती है इसकी, मतलब इतना यंग है, young in the sense not कि बीस इक्कीस साल का बच्चा है, मतलब काइंड ऑफ कोई ऐसा पर्सन है जो आपसे यंग है, ठीक है। इसको ना आपकी जगह लेनी है, अपने आप को आपकी जगह पे रख कर बिल्ड करना है और आप, आपका नाम, आपकी चीज़ें सब यूज़ करनी है। यह मुझे ऐसा समझ में आ रहा है जैसे यहाँ पर कोई है, ये मेल फीमेल कोई हो सकते हो आप, कोई भी हो सकते हो, मेल हो सकते हो, फीमेल हो सकते हो। आप ना बहुत टैलेंटेड हो और आपके पास बहुत आइडियाज़ होंगे नई नई चीज़ें करने के, नए नए काम करने के, काम करने का तरीका बहुत अच्छा हो सकता है आपका, मैनेजमेंट अच्छी हो सकती है। तो यहाँ पर किसी के पास थो, थोड़ा सा भी बुद्धि नहीं है और जो भी ये पर्सन है ये सोच रहा है कि आपको रास्ते से हटा के आपका छीन लिया जाए सब कुछ, क्योंकि खुद बनाने का उनके पास दिमाग नहीं था और आप बना चुके होंगे। तो यहाँ पर प्लानिंग चल रही है कि कुछ ना कुछ तंत्र मंत्र या यंत्र षड्यंत्र करके छीन लें हम कुछ ना कुछ आपसे। तो यहाँ कुछ ऐसी मुझे वाइब्स आ रही हैं। यंग कोई पर्सन है और यहाँ पर ना थोड़ी सी एनर्जी, मैंने कहा था ना दो दो तो मुझे नज़र ही आ रहे हैं, फैमिली है कोई जो आपके दुश्मन बने हुए हैं, यहाँ पे एक नहीं है। तो यहाँ पर कोई पास्ट का भी पर्सन है जो आपके ऊपर नज़र रख रहा है, ठीक है। यहाँ पर कोई पास्ट से भी कोई पर्सन है जो आपके ऊपर लगातार नज़र रख रहा है और आपके जीवन में कोई आए ना, इस बात की भी श्योरिटी वो कर रहा है। और ये जो बंदा है जो श्योरिटी कर रहा है इस चीज़ की, उसको एक मौका चाहिए बस आपसे, और उसको ये पता है कि आपके जीवन में आपसे वो मौका नहीं मिल सकता, मिलने के बिल्कुल नाम मात्र के भी चांसेस नहीं होंगे। यहाँ पर जो मैं देख पा रही हूँ कि यहाँ पर ना ईश्वर आपके लिए रास्ता बना रहे हैं। अगर आपके ऊपर कोई ब्लैक मैजिक है तो टोटली रिमूव हो चुका है वो, और क्योंकि ये लोग दोबारा दोबारा स्पेल कर रहे हैं, वो स्पेल काम नहीं कर रहे होंगे, वो बैकफायर हो रहे हैं लगातार। मगर सबसे बड़ी चीज़ जो है वो ये है कि ईश्वर ने आपके इन सभी लोगों के साथ सारे कॉर्ड्स काट दिए हैं और आपको दोबारा इन लोगों के साथ किसी भी तरह के कॉर्ड्स को जोड़ना नहीं है, क्योंकि ईश्वर ने अगर आपके कॉर्ड्स इनके साथ कट किए हैं ना, तो उन्होंने सोच समझ कर किए हैं। ये लोग आने वाले समय में आपके लिए बहुत बड़ी मुसीबतें क्रिएट करने वाले थे। बेहतर ये है कि आप इनसे रिश्ते अपने डिस्टेंट रखें, रिश्ते थोड़ी दूरी से रखें, मतलब काइंड ऑफ कट ऑफ कर दीजिए, रिश्ते रखने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ कोई जो बंदा है वो आपके जीवन में लगातार कोशिश कर रहा है कि कोई दूसरा पर्सन ना आए और इसको जगह मिल जाए।
और यहाँ पर ईश्वर कह रहे हैं कि कर लो जो तुमको कुछ करना है, तुम्हारे हक का प्यार तुमको मिलकर रहेगा। आपके जीवन में कोई ऐसा इंसान आएगा जो कि सच्चा प्यार लेकर आ रहा है, ठीक है। इसको आपके जीवन में आने से कोई रोक नहीं सकता। जिसको ईश्वर ने बनाया है, जिसको ईश्वर ने जोड़ा है, उसे कोई नहीं रोक सकता। कोई लव रिलेशनशिप नया स्टार्ट हो सकता है, बहुत ही डीप इंटेंस फीलिंग्स होंगी आप लोगों के बीच में, प्यार बहुत गहरा रहेगा, जिसमें कोई दही जमाने की कोशिश कर सकता है। जैसे होता है ना, दूध में थोड़ा सा दही गिर जाए तो खट्टा सा बन जाता है दही, सॉरी दूध में थोड़ा सा खट्टा गिर जाए तो दही बन जाता है। तो यहाँ पर कोई जो है उसे जमाने की कोशिश कर रहा है, या कि यानी कि आपकी लाइफ में कोई आए ना, इस बात की श्योरिटी कर रहे हैं कुछ लोग, ठीक है, ताकि आपके बारे में कुछ बकवास भी कर सकें। लोग बोलते भी होंगे आपको, बुली भी करते होंगे, और इन इन्हीं के लोगों के कारण आपकी लाइफ में कुछ चीज़ें नई शुरू नहीं हो पा रही हैं, ठीक है। आपके जीवन में आ रही उपलब्धियों का मौका कोई उठाना चाहता है। यहाँ पर ना मुझे ऐसा दिख रहा है कि स्ट्रेटेजिकली आपको अकेला किया जा रहा है ताकि शिकार करना आसान हो सके, और यहाँ पर आप अकेले नहीं हैं, ईश्वर आपके साथ बैठे हुए हैं साथ साथ। भले ही आपको दिखाई नहीं दे रहे होंगे, लेकिन ईश्वर आपके साथ बैठे हुए हैं, ठीक है। और लगातार लगातार इन लोगों को मुंह की खाने भी पड़ रही है, उसके बाद भी ये लोग कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ लगातार कर रहे हैं। यहाँ पर ये बंदा ना किसी और की जगह, देखो यहाँ पे एक पास्ट पर्सन भी है जो आपकी लाइफ में एंटर करेगा। और देखो शैतान तो देखो ऐसे ही काम करते हैं, क्योंकि वो ना भरमाते हैं, वो तो हर किसी के सर के ऊपर बैठेगा आपको आगे बढ़ने से रोकने के लिए, क्योंकि आपकी डेस्टिनी बहुत ब्यूटीफुल है और आपकी डेस्टिनी के साथ साथ ना बहुत से लोगों का उद्धार होना है। और यहाँ पर कोई ईश्वर की बनाई हुई चीज़ों में लगातार लगातार रोड़े अटका रहा है, यानी कि उस बंदे के सर के ऊपर काल बैठा हुआ है, वो खुदा बनने की कोशिश कर रहा है। अभी उसको समझ में नहीं आ रहा, अभी तो शायद वो लोग खुद को भगवान ही बना बैठे होंगे, बट यहाँ पर ईश्वर की किसी चीज़ में ना कोई लगातार दखल कर रहा है। आपके हाथों से बहुत से लोगों का उद्धार होना है, यानी कि आप जो भी करेंगे उससे बहुत से लोगों को फ़ायदा होगा। जब आपके बारे में लोग पढ़ेंगे, आपके बारे में बातें करेंगे, आपके बारे में पता चलेगा लोगों को कि आपके साथ क्या-क्या हुआ है, तो यहाँ पर बहुत से लोगों का उद्धार होगा। आपके जीवन में आप एक नई राह पर निकलने वाले हैं बहुत जल्दी, ठीक है।
और ये जो पर्सन आपकी लाइफ में पास से आ रहा है, ये बंदा ऑलरेडी किसी रिलेशनशिप में है, या तो ये मैरिड है या किसी रिलेशनशिप में है, उसके बावजूद ये आपके साथ रिश्ता रखेगा। कोई पास्ट से भी आपकी लाइफ में ज़बरदस्ती एक मूर्ख इंसान आ रहा है जो ऑलरेडी किसी रिश्ते में है, उसके बाद उसको आपके साथ भी रिश्ता बनाना है, इसको दोनों हाथों में लड्डू चाहिए। ये जो भी है बहुत ही मूर्ख मुझे लग रहा है कि जो ऑलरेडी किसी रिश्ते में होने के बावजूद भी उसको आपके साथ भी रिश्ते रखने हैं। तो थोड़ा सा अपना दिमाग यूज़ कर लें और इस तरह के लोगों को कट ऑफ करें अपनी ज़िंदगी से, ठीक है। आप एक बहुत खूबसूरत रिश्ते में बंधने वाले हैं, बहुत ज़्यादा सुख समृद्धि आएगी। यानी कि देखो ऐसा भी हो सकता है आपकी लाइफ में कोई पर्सन आएगा और आप लोगों की जब डेस्टिनी एक साथ होगी ना, तो आ, आपको भी उसकी डेस्टिनी से बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। यानी कि यहाँ पर ना आप लोग एक मैग्नेट का काम करेंगे और ये मैग्नेट एक गुड लक का काम करेगा। यानी कि दो लोगों के जुड़ने से ना आप लोगों को खुद को ही एक दूसरे से इतना फ़ायदा होने वाला है कि आप लोगों की लाइफ में ना धन वर्षा होगी, मतलब पैसे की बरसात हो जाएगी आपकी लाइफ में, इतना पैसा आने वाला है। ऐसे ही लाल पगड़ी पहनकर आप भी ना ऐसे ठाठ से बैठोगे, हाथ फोल्ड करके अपने, और दुनिया को दिखाओगे अपनी अचीवमेंट्स को। यानी कि लोग यहाँ पर आपकी अचीवमेंट्स को देखने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पर जो मैंने कहा था ना डबल कंफर्मेशन, आपके जीवन की इस उपलब्धि को कोई रोक नहीं सकता। ये बहुत ही क्लियर आई है, बहुत क्लियर आई है। विधाता ने जो लिखा है वो होकर रहेगा, इसको कोई टाल नहीं सकता, ठीक है। तो आपके जीवन में इस बार कुछ ना कुछ होकर ही रहेगा। अगर लंबे समय से नहीं हो रहा था तो इस बार होकर रहेगा। एक, एक नई शुरुआत हो रही है आपके जीवन में। कुछ लोग आपके ऊपर स्पेल कर सकते हैं, ये आने वाले समय की एनर्जी है, ठीक है। कुछ लोग आपके ऊपर स्पेल कर सकते हैं। स्पेल करने का रीज़न ये है कि जब भी आपकी लाइफ में कोई आए आप कंफ्यूज हो जाओ और पहचान ना पाओ उस इंसान को। आपकी लाइफ में जब भी कोई अच्छा इंसान आएगा वो नया होगा, पुराना नहीं होगा, पुराना बिल्कुल भी नहीं होगा। आपके ऊपर दो तीन जगह से कुछ मूर्ख लोग हैं यहाँ पर ना, जलन वाली फीलिंग्स मुझे ज़्यादा आई हैं। या तो आप कुछ बहुत बड़ा कर रहे हैं या फिर आपकी डेस्टिनी बहुत अच्छी है, लगातार आप आगे बढ़ रहे हैं।
बार बार एक कार्ड भी आता है ना you are going to be famous तो यहाँ पर आप ना फ़ेमस भी हो रहे हो सकते हो, जिसका कोई फ़ायदा उठाना चाहता है। और बहुत से लोग ऐसे हैं जो आपके फैमिली के ही हैं, जिनको इस बात से बड़ी प्रॉब्लम है कि कहीं आप आगे ना बढ़ जाओ और आप के पेरेंट्स का नाम रोशन करो या फिर आप अपना कुछ कुछ ना कुछ ऐसा करो। तो यहाँ पर ना कोई उस चीज़ को दबा करना खुद का नाम रोशन करना चाहता है, खुद का नाम रखना चाहता है कि मेरी वजह से ये हो रहा है, मेरी वजह से अच्छी चीज़ें हो रही हैं, इसकी वजह से कुछ भी नहीं हो रहा है और आपको ऊपर लगातार स्पेल कर रहे हैं ताकि आप कंफ्यूज्ड रहो। ओवरऑल आपके ऊपर से सारा मैजिक उतर चुका है, बट आप के ऊपर वो जो नेगेटिविटी का प्रभाव रहता है ना, सिर्फ़ वो बचा हुआ है जिसको आपको खुद क्लींस करना है। ठीक है? ये स्पेल होगा जो आपको ये कंफ्यूजन में डाल सकता है कि उस वक्त जब आपकी लाइफ में कोई पर्सन आए नया तो आप डिसीज़न लेने में थोड़ा सा गड़बड़ कर दो कि या तो देर लगा दो, या फिर आपको ये समझना है कि ये ही सही इंसान है आपके लिए। ये स्पेल होगा आपके ऊपर, बट ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। कोई आपके जीवन में आएगा, आपको प्रपोजल देगा, उसी वक्त आपके ऊपर स्पेल भी हो सकता है, बट यहाँ भाग्य कह रहा है कि मैं भी हूँ यहाँ पर, मुझे भी देख लो। ठीक है, ईश्वर यहाँ पर आकर पहले ही बैठ गए हैं, करके दिखाओ क्या कर सकते हो तुम। तो भाई आपके जीवन में कोई टर्निंग पॉइंट आ रहा है बहुत ज़बरदस्त वाला। यहाँ पर मुझे कोई एक आदमी मुझे नज़र आ रहा है जो कि एज्ड सा है, एज है इसकी, ठीक है। एक औरत आई है जो कि बहुत ही होशियार समझ रही है खुद को। एक मेल है, एक फीमेल है, और ये लोग जो है ना बहुत ही घटिया इनकी चीज़ें हैं। पॉजिटिव तो नहीं बोल सकते, इंट्यूटिव भी हैं ये बहुत लोग, लेकिन ना ये ढोंग करते हैं लोगों के सामने बहुत धार्मिक होने का। ये लोग खुद को प्रिटेंड करते हैं कि हम बहुत ज़्यादा धार्मिक हैं, मगर ये होंगे नहीं, क्योंकि हाई प्रिस्टेस ना एक देवी होती है और ये लोग खुद को दिव्य समझ रहे हैं। शायद ये हो सकता है दुनिया को दिखाने के लिए मंदिरों मंदिरों में जाते हों या कुछ ना कुछ करते होंगे, तो आ, ऐसा नहीं है। हर मंदिर में जाने वाला ना कभी-कभी कुछ लोग तांत्रिकों को भी ढूंढते हैं, क्योंकि वो ऐसी जगहों पे मिलेंगे, जादू टोना करने वाले, टोने टोटके करने वाले, दूसरों का घर उजाड़ने वाले, एक झूठी कहानी सुना के किसी और के ऊपर कुछ करवाने वाले। तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, अगर इस तरह के लोग आपकी लाइफ में हैं तो थोड़ा कॉन्शियस हो जाइए। दर बदर मंदिरों में भटकने वाले लोग पवित्र नहीं होते हैं, बहुत कम लोग होते हैं जो पवित्र होते हैं और उन्हें दर बदर भटकने की ज़रूरत नहीं होती। ईश्वर खुद चलकर आ जाते हैं उनके पास, ईश्वर सबको पहचानते हैं। तो यहाँ पर आपके जीवन में कोई नई शुरुआत हो रही है, बहुत ज़बरदस्त शुरुआत हो रही है, कोई बहुत मतलब एक डीप इंटेंस फीलिंग आपके जीवन में आएँगी, इतनी फीलिंग स्ट्रांग होंगी आप लोगों की कि कंट्रोल करना मुश्किल होगा। ऐसी सिचुएशन में अगर आपके ऊपर थोड़ी कंफ्यूजन होगी तो आ, सीधा सा फंडा ये है कि बस ये समझ लो कि ये आखिरी मौका है आपके जीवन में। आपकी लाइफ में कोई भी नया इंसान आता है उसको हाँ बोलना है आपने, दैट्स ऑल। बाकी अगर वो अमीर है, गरीब है, उसके साथ कोई प्रॉब्लम चल रहा है, वो बस एक स्पेल का असर है जो ज़्यादा देर तक नहीं रहेगा, थोड़ी देर का है वो असर ख़त्म हो जाएगा। आप दोनों की ही शादी या रिलेशनशिप जो भी होगा, जैसे ही स्टार्ट होगा, आप दोनों के पास इतना पैसा, धन, सुख समृद्धि सब कुछ आएगा, ठीक है, क्योंकि आप उसके लिए गुड लक का काम करेंगे। तो ज़्यादा सोचने का नहीं। लाइफ में जो भी आपके नया पर्सन आता है, आपकी वाइब्स उसके साथ मैच होती हैं, दैट्स ऑल। बस अपनी फीलिंग्स को प्रायोरिटी देनी है आपने, मटीरियलिस्टिक चीज़ों को प्रायोरिटी नहीं देनी है। वो मटीरियलिस्टिक चीज़ें आपकी लाइफ में खुद डेवलप हो जाएँगी, ठीक है। ये ईश्वर की मर्ज़ी है कि उन्होंने चीज़ों को अपने हिसाब से चलाया हुआ है, आपको ईश्वर पे विश्वास करना है पूरी तरह से, और फिर देखिए चीज़ें कैसे बदलती हैं आपके लिए, ठीक है। किसी नए इंसान के साथ आपको आगे बढ़ना है, क्योंकि ये बंदा आपकी लाइफ में, कोई नया इंसान आपकी लाइफ में आ रहा है, बहुत जल्दी आ रहा है, बहुत जल्दी आ रहा है। यानी कि ऐसा हो सकता है या तो आप इससे मिल चुके हैं या तो फिर आप इससे मिलने वाले हैं, ये जो भी इंसान है, बहुत जल्दी। या तो फिर ये हो सकता है कि आप लोग एक दूसरे को देख तो रहे हैं बट बातचीत नहीं हुई होगी, तो यहाँ होने वाली है वो भी, ठीक है। तो कुछ ना कुछ तो यहाँ पे ऐसा आ रहा है तो जो आपके लिए बहुत अच्छा है, बहुत खूबसूरत सी कोई चीज़ आपके जीवन में शुरू होने वाली है। मैंने आपको पहले ही बता दिया है, पास्ट में आपको नहीं जाना है। आपके सामने कुछ बातें भी खुलकर आएंगी, नई चीज़ों के साथ आपको आगे बढ़ना है, ठीक है। आप लोगों के जो दुश्मन थे जिन्होंने बहुत ज़्यादा हीरोपंती दिखाई थी आपके साथ, उनकी हालत कुछ ऐसी है अभी कुछ लोगों की, बाकी आप देखेंगे खुद अपनी आंखों से। तो ये आपको कहा जा रहा है कि आपको सिर्फ अपने आगे के बारे में सोचना है। कार्मिक साइकिल आपके जीवन का ख़त्म हो चुका है, आपके जीवन में एक नई शुरुआत हो रही है और कोई ना कोई नया रिश्ता आपके जीवन में आ रहा है। शादी वाली वाइब्स आ रही है मुझे यहाँ पर। पुराना कार्मिक साइकिल आपका ख़त्म हो चुका है, एक नया शुरुआत आप कर सकते हैं, एक नई फैमिली बनाएंगे आप, नया सेलिब्रेशन आ रहा है डबल वन डबल वन, यानी कि पैसा, सुख समृद्धि, प्यार, संपत्ति, सब कुछ, ठीक है। तो ये सब आ रहा है आपके लिए। ये रीडिंग थी आज आपके लिए, ये मैसेज था ईश्वर का आपके लिए जो मैंने आपको दे दिया है। आई होप आपको अच्छा लगा होगा, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। और मेरा कल से एक एडवांस टेरो कोर्स स्टार्ट हो रहा है, जो लोग भी ज्वाइन करना चाहते हैं, कल सुबह तक रजिस्ट्रेशन ओपन है दो बजे तक। जो लोग भी ज्वाइन करना चाहते हैं दो बजे से पहले पहले इनरोल करवा सकते हैं। बड़ी खुशी से आप ज्वाइन कर सकते हैं और मेरी तरह एक एडवांस टेरो रीडर बन सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, कल फिर आऊँगी एक नए मैसेज के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।